हेलो फ्रेंड्स, आपने गुजरातियों के फेवरेट अरबी के पत्तों के बने हुए पात्रा बहुत बार खाए होंगे, कभी स्टीम करके, फ्राई करके या तो तड़का लगा के। कभी आपने उसकी सब्ज़ी बनाई है? तो चलिए आज हम बनाने वाले हैं पात्रा की सब्ज़ी, जिसे खाते आप नॉनवेज या पनीर सब भूल जाएंगे, बशर्ते आपने उसे मेरे तरीके से बनाई है। तो चलिए फटाफट बनाते हैं ये हेल्थी सी सब्ज़ी। इसके लिए लिए थे ये हमने पात्रे का रोल है, जिसे ऑलरेडी हमने स्टीम करके रखा था। बस इसे अब ऐसे छोटे छोटे पीस हमें राउंड राउंड से कट करने हैं। कभी भी अचानक से घर में मेहमान आने वाले हों तो बस आप एडवांस में अगले दिन इसे अगर स्टीम करके पड़ा हुआ फ्रिज में होगा तो फटाफट इसे कट करके और सब्ज़ी बना सकते हैं। अब एक पैन में लिया था ऑयल, हमने इसे सरसों के तेल में बनाया है ताकि इसे खा के ही एकदम मछली सा टेस्ट आएगा आपको। तो सारे हमें पातरा को ऐसे सिर्फ हल्का सा गोल्डन ब्राउन उसे फ्राई कर देना है, इसे ज़्यादा भी फ्राई नहीं करना है। इसे फ्राई करने से सब्जी में एकदम बढ़िया सा टेस्ट आ जाता है। अब लिया था हमने थोड़े से कोरिएंडर, उसमें थोड़ी सी ग्रीन चिली और डाला था ऑनियन, टोमेटो और थोड़ा सा गार्लिक। बस इसका हमें एक अच्छा सा पेस्ट रेडी कर देना है। इस तरीके से मसाले से बनी हुई ग्रेवी से आप बहुत सारी सब्जियां भी बना सकते हैं। बस ऑयल में डाला था थोड़ा सा जीरा, हींग और थोड़ी सी ड्राई रेड चिली और उसमें डाल लीजिए ये हमारा पेस्ट। बस इस ग्रेवी को अच्छे से हमें भुनना है ताकि अच्छे से ऑयल रिलीज़ हो जाएगा। सबसे ज़्यादा टेस्ट सब्जी में तभी आता है जब अच्छे से मसाला भुना हुआ हो। इसे ज़्यादा भी ना भुने और एकदम कम भी कच्चापन रहेगा तो मसाले से हमें एसिडिटी भी हो सकती है। अब इसमें डाला है मिर्ची, हल्दी, धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक और एकदम बढ़िया तरीके से सिर्फ दो मिनट भुनने से ही देखिए कितना बढ़िया तरीके से ग्रेवी रेडी हो चुकी है। अब इसमें डाल देना है पानी। हम अगर आपको ये सब्ज़ी राइस के साथ खानी है तो थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालिएगा, हमने इसमें थोड़ा सा ही पानी रखा है, ये भी ऑलरेडी ठीक हो जाएगा। बस देखिए ग्रेवी में जैसे ही उबाल आ जाए तो जो हमने पात्रा को फ्राई करके रखा था बस उसे तुरंत डाल दीजिए। फ्राई करने की वजह से पात्रा इतने अच्छे तरीके से बैठ जाते हैं कि अलग से अलग छूटे भी नहीं होते हैं। एकदम बढ़िया तरीके से देखिए, बस इसे अगेन दो मिनट तक अच्छे से उबाल आने दे और इंस्टेंट हेल्थी और एकदम मसेदार मसालेदार सी सब्जी रेडी है। हाँ, ऊपर से थोड़ी सी कसूरी मेथी और गरम मसाला डालेंगे तो और सब्जी में चार चांद लग जाएगा। देखिए क्या बढ़िया सा कलर आया है और दो मिनट में ही अच्छे से ये ग्रेवी ठीक भी हो जाती है। इसे गर्मा गर्म रोटी, पराठा या राइस के साथ आप खा सकते हैं। इतनी बढ़िया बनी थी कि बस उंगलियां चाटते रह जाएंगे। देखिए फटाफट इंस्टेंट रेडी है ना सब्जी और इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। पक्का कह सकती हूँ ये सब्जी खाने के बाद आपको साथ में ना अचार या सलाद या किसी चीज़ की कमी नहीं लगेगी, बस इसे शौक से खा लेंगे। तो कैसी लगी आपको रेसिपी? पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, पर इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।